Hello members, welcome back to Om channel stock market funda में। अब देखो आज का पार्ट वन रख दिया है, नहीं देखा है जाके देखेगा। एंड uh, बहुत सारे स्टॉक्स में आज ब्रेकआउट था, ठीक है। आप लोगों की क्वेरीज हम लोग जरूर कवर करेंगे, जैसे कि एक सर ने पूछा था कि सर मार्केट रिवर्स हो गया, ठीक है, और आपके इंट्राडे स्टॉक में से एक लास्ट आवर में फॉल हुआ तो हम लोगों ने ट्रेड किया। देखो शॉर्ट में अगर आप इंट्राडे स्टॉक में ट्रेड करते हैं ना, ठीक है, तो थोड़ा लेवल का भी फोकस करना चाहिए। कभी-कभी मार्केट रिवर्स हो जाता है तो नेक्स्ट डे को ट्रेंड कंटिन्यू नहीं कर पाता, होता है ऐसा कभी-कभी, ठीक है। तो अगर कोई कंटिन्यू करता है तो आपको इंट्राडे करना है, तब तक नहीं करना है, ठीक है। एंड सेकेंड थिंग, अगर आप देखोगे हम लोगों ने काफ़ी ट्रेड किए थे, हालांकि एक बीटीएसटी मैं आपको फ्री टेलीग्राम में देता हूँ, बाकी के बीटीएसटी व्हाट्सएप मेंबर्स के लिए होता है। तो कल एक ही बीटीएसटी मिला जो टारगेट हिट हो गया, तो हम लोगों ने ट्रेड कर लिया। बैंक निफ्टी का, अ, हंड्रेड पॉइंट्स का ट्रेड किया, ठीक है। तो वो कैसे देखा जा सकता है, आप यहाँ पे टू आवर्स की चार्ट में पार्ट वन में समझाया है। चलिए फटाफट बात करते हैं यहाँ पे पार्ट टू क्या, ठीक है। अब देखो आज एफ आई की खरीदारी है बारह सौ करोड़ की अप्रोक्सीमेटली। जो खरीदारी है वो काफी तक पॉजिटिव है, ठीक है, लेकिन आपको अगर ध्यान से देखोगे तो मार्केट में वीकनेस है। हालांकि थोड़ा फोकस ज्यादा करना मैं बस, वीकनेस कहाँ पे है, बैंक निफ्टी में मिड कैप्स काफी ऊपर गए हैं, ठीक है, और उसमें सबसे ज्यादा ऊपर गए डिफेंस सेक्टर, ठीक है। वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, यहाँ पे डिफेंस स्टॉक्स है हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन ज्यादातर की खरीदारी मार्केट में डिफेंस स्टॉक्स में अभी के लिए तो आती हुई दिखाई दी है। अब देखो थोड़ा इंपॉर्टेंट है, सुनना ध्यान से। जीएसटी की आज मीटिंग थी, ठीक है, जीएसटी अपडेट हुआ है, अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगने वाला है गेमिंग, यानी कि आप ऑनलाइन गेम खेलते हैं या ऑफलाइन गेम खेलते हैं, कसिनोस में हॉर्स रेसिंग करते हैं, ठीक है, तो अट्ठाईस परसेंट जीएसटी वहां पे लगने वाला है, यानी कि सबसे ज्यादा प्रॉब्लम डेल्टा कॉर्प को आने वाली है, ठीक है। बात समझ में आया? ये आपको थोड़ा ज्यादा फोकस करना चाहिए। अब देखो ऐसा नहीं कि सिर्फ यहाँ पे जीएसटी बढ़ा है, जीएसटी डिक्रीज भी हुआ है, कम भी हुआ है। और कम कहाँ पे हुआ है, पीवीआर में, जहाँ पे, अ, जो मिलते हैं पॉपकॉर्न जैसी चीजें, उसमें आई थिंक जीएसटी कम हुआ है। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे कमेंट में करेक्ट कर देना, ठीक है। वहां पे पाँच परसेंट जैसे कुछ जीएसटी हो चुका है। लेकिन मैं देखो रिटेल में थोड़ा फोकस करना आप जो बोलने वाला हूँ, कुछ ऐसे लग्जरियस आइटम है, ठीक है, जहां पे जीएसटी अट्ठाईस परसेंट लग रहा है। एक टाइम था जहां पे सर्विस टैक्स, ठीक है, वैट और सब कुछ मिला के बारह चौदह परसेंट होता था, यानी कि मैक्सिमम टैक्स अगर आप बिजनेस करते हैं, ठीक है, तो वैट और सब कुछ मिला के ट्वेल्व टू फोर्टीन परसेंट लगता था। वो कल्याण सेस, I am sure याद होगा, ठीक है, फार्मर सेस, तो अभी आप देखोगे 28 परसेंट आ चुका है। अब मान लो कोई बिजनेस करता है जैसे कि डेल्टा कॉर्प, 28 परसेंट का जीएसटी दे, ठीक है, उसके बाद मान लो 2800 करोड़ की आवक हो जाए, इनकम हो जाए ईयरली बेसिस पे, उसमें यहाँ पे टैक्स दे, उसमें भी थर्टी फोर्टी परसेंट टैक्स होता है, ठीक है, तो सोचो कितना बचता है। तो जो बोलते हैं ना सर टैक्स चोरी क्यों होती है भारत में, ये इसी की वजह से होती है। देखो मैं डायरेक्ट आरोप नहीं लगा रहा हूं, लेकिन थोड़ा फोकस करना चाहिए कि हैवी टैक्सेस, ठीक है, मार्केट में टैक्स रेगुलेट करना पॉजिटिव है, जीएसटी लाना पॉजिटिव है, लेकिन जीएसटी की लिमिट इतनी ज्यादा रखना थोड़ा गलत है, as per my personal view. आप अपना व्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए गवर्नमेंट को कि ज्यादा टैक्सेस अच्छा नहीं होता, थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है मार्केट में। चलिए बात करते हैं यहाँ पे डिफेंस स्टॉक्स। डिफेंस स्टॉक आज रैली सबसे ज्यादा की है प्राइमर एक्सप्लोसिव ने। दूसरी रैली है माजगन डॉक, आज 10 परसेंट के अपर सर्किट में था। हम लोगों ने यस्टरडे ट्रेड किया था माजगन डॉक के अंदर, I am sure हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स जानते हैं, ठीक है। हम लोग के क्या है, तीन चार परसेंट टारगेट आ जाते हैं, प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। आज हम लोगों ने ट्रेड किया था कोचिन शिपयार्ड में, ठीक है, कोचिन शिपयार्ड में भी काफी अच्छा प्रॉफिट मिला था, सिक्स फिफ्टी हम लोगों का टारगेट था, six fifty hit, profit book कर लिया, ठीक है। लेकिन चांसेस ये है कि शायद स्टॉक का टारगेट हो सकता है सिक्स एटी अप्रोक्सीमेटली। यहाँ पे जो आपको हाई दिखाई दे रहा है लेफ्ट में भी वहां तक जाने की एक बार ट्राई कर सकता है, ओके। लेकिन डिफेंस सेक्टर में थोड़ी बहुत रैली है। अगर पूछे सर क्या G R S C Garden Reach Ship Builders, Mazagon Dock, Cochin Shipyard कोई अभी बाय करना चाहिए, तो भाई मेरे हिसाब से अभी कोई आपको ज़्यादा कूदना नहीं चाहिए। अगर किसी ने लिया है माजगन डॉक जो मैंने आपको बताया था, तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होना चाहिए कम से कम छः परसेंट का, और ऐसा होता है आज का लो जो 1486 है वो भी आप रख सकते हैं। स्टॉक के टारगेट मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है। स्टॉक का ब्लू स्काई जोन मैंने आपको पहले भी बता दिया है। अगर आप पूछे तो ब्लू स्काई जोन है अराउंड सेवनटीन हंड्रेड, सत्रह सौ तक का मैक्सिमम ब्लू स्काई जोन है स्टॉक का, ठीक है। फिर वहां से मे बी प्रॉफिट बुकिंग आ जाए तो आप उससे पहले प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, ठीक है। फिर डेंजर जोन में आ जाएगा स्टॉक माजगन डॉक, ठीक है। तो होप आपको इतना समझ में आया है। फटाफट बात करते हैं दूसरे पॉइंट की, वेदांता। वेदांता आज तीन परसेंट फॉल किया, क्यों? क्योंकि जो डील थी सेमीकंडक्टर की, ठीक है, वो विड्रॉ होती हुई दिखाई दी, इसकी वजह से वेदांता फॉल करता हुआ दिखाई दिया। अब सर वेदांता में क्या करना चाहिए, ठीक है, हालांकि देखो यहाँ पे एडजस्टेड वेदांता सिर्फ डेढ़ परसेंट डाउन है। सर वेदांता में क्या करना चाहिए? वेदांता में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिन लोगों ने ऑप्शन लिया है भाई उसका तो खेल खत्म है, ठीक है। वेदांता एक रेंज बाउंड है, जैसे ही रेंज ब्रेक होगी स्टॉक ऊपर जा सकता है। अभी के लिए short and simple range bound है स्टॉक, कोई प्रॉब्लम है नहीं, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा ही स्टॉक है।
अब देखो एक थोड़ा इंपॉर्टेंट अपडेट है कार ट्रेड वालों के लिए, जिनके पास कार ट्रेड का स्टॉक है, न्यूज़ पॉजिटिव है, ओएलएक्स इंडिया को इन लोगों ने खरीद लिया है, ठीक है, तो सत्रह परसेंट आज स्टॉक ऊपर गया था, क्लोजिंग है पंद्रह परसेंट की। ये न्यूज़ वैसे कल आ चुकी थी मेरे वीडियो रखने के बाद। अब क्वेश्चन आते कि सर ये न्यूज़ तो हम लोगों ने सुन ली, अभी करे क्या, स्टॉक में फ्रेश बाई, एवरेज या फिर ऐसे ही रहने दी? तो भाई मैं आपको बोलूंगा कि देखो स्टॉक 584 तक गया था, क्लोजिंग 14% की है। अभी के लिए कुछ मत करना, सीरियस नोट पे कुछ मत करना, वॉल्यूम्स इतने नहीं है, देखो देखो यहाँ पे वॉल्यूम्स पूरे ड्राई है, ठीक है। अगर करना ही है तो 600 के ऊपर करना, 600 एक बड़ा रेजिस्टेंस है, अगर ये सस्टेन करके निकल गया तो फिर शायद अच्छा खासा ये स्टॉक ऊपर जा सकता है, 800, 900, 1000 तक जा सकता है। लेकिन अभी के लिए no average, no fresh buy, थोड़ा वेट एंड वॉच कर लेना। न्यूज़ पॉजिटिव है। एंड देखो अगर मुझसे पूछे ना, कार ट्रेड का जो बिजनेस है ना काफ़ी अच्छा है, ये टर्न अराउंड काफ़ी बड़ा होने वाला है और ये पूरा जो खरीदारी की है वो कैश में की है, ठीक है, नेट कैश में की है। सोचो मेंबर्स, कार ट्रेड के पास कितना कैश पड़ा है कि एक्विजिशन जो की वो नेट कैश में की, ठीक है। तो ये आप लोगों को फोकस करना चाहिए, कार ट्रेड स्टॉक बुरा नहीं है। ओके मेंबर्स, अब देखो एचसीएल टेक के नंबर आने वाले हैं। वैसे आप सभी को पता है कि टीसीएस के भी नंबर आने वाले हैं। एचसीएल टेक का माना जा रहा है कि प्रॉफिट 15% से बढ़ सकता है, ठीक है। और डेफिनेटली क्वेश्चन आ जाए कि सर हम लोग को करें क्या, स्टॉक में क्या फॉल आएगा या फिर यहां से अप ट्रेंड जाएगा। देखो थोड़ा फोकस करना अभी जो बोलने वाला हूं, ये जो भी रिजल्ट आने वाला है ना एचसीएल टेक, टीसीएस, ये रिजल्ट, ठीक है, देखो यहाँ पे स्टॉक का ऑलरेडी इंपैक्ट पड़ना स्टार्ट हो चुका है। सी रिजल्ट से पहले स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि मार्केट में अंदाजा है ही कि क्या रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। तो अगर जरा से भी खराब आए तो IT stocks में काफी गिरावट आ सकती है, ये बात ध्यान में पक्का रखिएगा, ठीक है। जो भी पुल बैक्स किए थे, रिट्रेसमेंट किए थे, वो थोड़े फॉल करने वाले हैं वापस। लेकिन अगर अनुमान से काफी बेटर है तो भाई निफ्टी उन्नीस छह सौ को आराम से टेस्ट कर लेगा, ठीक है। तो हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे। IT stocks में प्रॉफिट बुकिंग क्लियर कट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। अभी अगर पूछे कि सर शॉर्ट करे वगैरह कुछ नहीं, ये वीडियो रिटेल इन्वेस्टर के लिए है, लेकिन अनुमान है कि रिजल्ट क्वार्टर टू क्वार्टर थोड़े वीक आ सकते हैं, ठीक है। ईयर टू ईयर पॉजिटिव होंगे लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर वीक हो सकते हैं। एलिकॉन, अब देखो एलिकॉन स्टॉक जो है वो न्यू हाई पे गया है, ठीक है। आ, आप देखोगे यहाँ पे रिजल्ट की अपडेट की वजह से स्टॉक नया हाई पे गया है, चार महीने में डबल हो चुका है ये स्टॉक। सर क्या करना चाहिए?
सी वैसे एलिकॉन मैंने आपको बहुत पहले दिया था, अभी ये स्टॉक वर्टिकल गया है तो अभी वर्टिकल में खरीदारी करना बेवकूफ़ी हो जाएगी, ठीक है। स्टॉक देखो यहाँ पे तो काफी नीचे के लेवल से ऊपर गया, 300 का स्टॉक 700 हो चुका है। अभी खरीदोगे और क्रैश हो तो बहुत खराब पिटोगे। लेकिन अगर किसी के पास है 660 का स्टॉप लॉस रखता, 660, ठीक है, और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और टारगेट में भी शायद 800, 850 हो सकता है, लेकिन ये ओनली जिन लोगों ने ऑलरेडी होल्ड करके रखा है for the trailing stop loss, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा आप लोग। तो मेंबर्स होप आज का वीडियो समझ में आया है, ठीक है। फटाफट कुछ लोगों की, आ, कुछ मेंबर्स की क्वेरी ले लेते हैं। ओके, सबसे पहली क्वेरी है पॉलीप्लेक्स। सर पॉलीप्लेक्स रेणुका को कवर कर देना। चलिए फटाफट कवर कर लेते हैं। देखो एक बात समझो, करंट क्वार्टर सुनना, अभी माना जा रहा है कि करंट क्वार्टर के रिजल्ट पॉलीप्लेक्स यानी कि ये जो पैकेजिंग कंपनी है उनके खराब आ सकते हैं, प्लस केमिकल सेक्टर के रिजल्ट खराब आ सकते हैं, जैसे कि आरती इंडस्ट्रीज, नवीन फ्लोरिन वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये जो स्टॉक्स फॉल करे उसी की वजह से फॉल कर रहे हैं। अभी जो फॉल आ रहे हैं पॉलीप्लेक्स में सेम रीजन है, जब तक रिजल्ट नहीं आएंगे तब तक ये फॉल करेगा। अगर रिजल्ट अनुमान से बेटर आ जाते हैं या कुछ अपडेट्स आती है रिजल्ट में तो स्टॉक यहाँ से ब्लास्ट करेगा। अभी के लिए पूरा साइडवेज है स्टॉक, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे पूरा साइडवेज हो चुका है, एक ही रेंज में शायद एक से डेढ़ महीने से पड़ा है। तो अभी कुछ नहीं करना है, रिजल्ट का वेट कर सकते हैं। अगर आउटलुक पॉजिटिव हुआ तो यहां से ये फटने वाला है, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा। अक्षिता कॉटन सर का क्वेश्चन था कि सर अक्षिता कॉटन एक साल का व्यू क्या है बताइए, फंडामेंटली अच्छा लग रहा है। देखो एक बात समझो, अक्षिता कॉटन में मैंने आपको पहले ही समझा था मैनिपुलेशन है, और ये बात आप अपने फ्रेंड्स को भी बता देना। क्या बतानी है कि अगर कोई स्टॉक ऐसी सीढ़ियां बना के चढ़ता है, देखो सीढ़ियां कैसी, स्टॉक में सर्किट नहीं लगती, सुनो ध्यान से, पांच परसेंट की मान लो सर्किट होती है तो सर्किट नहीं लगती, स्टॉक का क्लोजिंग रहता है फोर परसेंट एटी, ठीक है, फोर पॉइंट एटी परसेंट यहाँ पे स्टॉक ऊपर रहता है। सिर्फ हल्के से बायर्स ओपन रहते हैं ताकि आप लोग एंट्री कर सके, और ऐसी सीढ़ियां बना के ऊपर चढ़ता है, फिर वन शॉट में बड़े प्लेयर्स सेल कर देते हैं, फिर लोअर सर्किट बना के नीचे, ठीक है। मुझे भी बहुत सारी कमेंट्स आई थी, 80 पे लोगों ने खरीदा था और ये स्टॉक अभी 26 पे है। भाई मैनिपुलेशन स्ट्रांग है, ठीक है, ऐसे स्टॉक में ना पड़ो, भले जो भी आपको दिखाई दे नहीं घुसना है ऐसे स्टॉक में। जितने भी अपडेट्स हो, ये मार्केट में मैनिपुलेशन चलता है, सेबी हो के ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अगर सेबी को फर्क पड़ता है तो अदानी को छोड़ के यहाँ पे घुसता, ठीक है। लेकिन भाई सेबी क्या करता है, कुछ नहीं करता, मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं करता। थोड़ा रिटेल इन्वेस्टर को फोकस, मतलब सेबी को फोकस करना चाहिए कि रिटेल इन्वेस्टर का ध्यान रखे, ऐसी चीजों में एसएमएस आते हैं तो भी ना फंसे कोई लोग, ठीक है। तो स्टॉक को अवॉइड टोटली।
चलिए, पटेल इंजीनियरिंग सर का क्वेश्चन था, और वैसे मैंने भी आपको बताया था कि पटेल इंजीनियरिंग के बारे में मैं अपडेट्स रखूंगा, ठीक है। तो एक सर ने पूछा था कि सर पटेल इंजीनियरिंग में आप अपडेट वापस कर सकते क्या, शेयर्स काफी हद तक प्लेज है, ठीक है। देखो मैंने पटेल इंजीनियरिंग थोड़ा देखा है, शेयर्स डेफिनेटली प्लेज है, लेकिन आज स्टॉक सर्किट में क्या है। अब देखो हुआ क्या है, कंपनी का ग्रोथ काफी अच्छा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एफ आई ने स्टेक इंक्रीज किया है, डी आई ने स्टेक इंक्रीज किया है पटेल इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है। अगर आप देखोगे ईयर टू ईयर बेसिस पे इनका प्रॉफिट भी बढ़ा है, रेवेन्यू भी बढ़ा है, लेकिन इनका जो कर्जा इंटरेस्ट है, देखो यहाँ पे इंटरेस्ट काफी हैवी है, ठीक है। अगर यहाँ पे इंटरेस्ट पे करना स्टार्ट कर देते हैं तो शायद ये अच्छा खासा अच्छा प्रॉफिट दे सकता है, ठीक है। तो प्रॉब्लम बस यही है कि इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन हाँ प्रॉफिट काफ़ी अच्छा इंक्रीज हो रहा है। तो भाई जैसे कि बोला रिस्क लेने वाले ट्राई कर सकते हैं वैसे, ठीक है। रिस्क है, देखो रिस्क नहीं है ऐसा नहीं है, रिस्क है, ठीक है। लेकिन मुझे लगता है कि शायद सर को कुछ पता होगा, विजय सर, विजय केडिया सर ने जो स्टॉक खरीदा है, मुझे लगता है ऐसा कि कुछ डील होने वाली होगी मे बी, ठीक है। सर को शायद पता होगा एडवांस में, और मे बी वो पाँच छः महीने के बाद अगर डील हो जाते तो ये स्टॉक वैसे भी चांद फाड़ने को ऊपर जाने वाला है। और ऐसा नहीं कि सर कभी गलत नहीं होता, सर एक आध दो बार गलत हुए भी है। तो सीरियस नोट पे, ठीक है, अगर सर के नाम पे आप रिस्क लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। मेरे हिसाब से तो मैं ट्राई करूंगा ज़रूर स्टॉक में एक बार, लेकिन हाँ बहुत ही छोटी मैं रिस्क लेने की कोशिश करूंगा, बहुत छोटी, ठीक है, ताकि मुझे मेरे पोर्टफोलियो में इश्यूज ना आए, बस उतने ही, ठीक है। तो हाँ चांसेस आप ले सकते हैं अगर लेना चाहते हैं, लेकिन कम क्वांटिटी में, सीरियस नोट पे। तो मेंबर्स एक आखिरी बची है वैसे सोम डिस्लरीज की। देखो ऐसे सोम डिस्लरीज हम लोगों ने आपको अपडेट किया था हंड्रेड के लेवल पे, ये स्टॉक वन ट्वेंटी फाइव तक गया था, अब ये डबल हो चुका है, थ्री टाइम्स हो चुका है। देखो ये स्टॉक वर्टिकल गया है तो मुझे नहीं लगता कि स्टॉक में अभी कोई फ्रेश एंट्री करनी चाहिए आप लोगों को। स्ट्रॉन्ग वर्टिकल है और हाँ रिजल्ट, रिजल्ट भी बहुत ज़्यादा आने वाला है। मंथली चार्ट पे एटी आर एस I के ऊपर है भाई, ये गिरेगा ना, बहुत खराब गिरेगा। For me clear cut avoid, या तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखो, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होना चाहिए टू एटी का, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लेवल है टू एटी ब्रेक एग्जिट ही होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो हो मैं बस आज का वीडियो समझ में आया, पसंद है, फिर कोई क्वेरी रहती है कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है ऐसे बी टी एस टी या मोमेंटम कॉल्स के लिए तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आपको सिर्फ हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन करना होगा, कोई भी एक में पाँच महीने की फ्री मेंबरशिप मिल जाएगी, ठीक है, या फिर आप नाइन हंड्रेड की मेंबरशिप ले सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।